है दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube channel GK master Sunny में HTET स्पेशल वीडियो लेकर आए हैं आपके सभी के लिए। 2020-2021 Part - 1 है psychology child development, HTET, CTET, UP TET, HP TET, REET, JBT, TGT, PRT। अब बिना कोचिंग आप अपने टेट का एग्जाम क्लियर कर सकते हो। चलते हैं वीडियो की तरफ। पूरा सिलेबस आपको कवर किया जाएगा HTET का। पहला क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, भोजन किस की तलाश किस संवेग से संबंधित है? ये है आंसर इसका, भूख से। नेक्स्ट है दूसरा क्वेश्चन, रचना धार्मिकता मूल प्रवृत्ति से कौन सा संवेग विकसित होता है? ये कौन सा होता है? कृति भाव। और नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्ड, संग्रह संग्रहण मूल प्रवृत्ति का संबंध है अधिकार से। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, थकान के कारण बालक के व्यवहार में कौन सा संवेग उदय हो सकता है? क्रोध का। नेक्स्ट फाइव क्वेश्चन है, संवेगात्मक अस्थिरता पाई जाती है कमजोर बालकों में, बीमार बालकों में। और नेक्स्ट सिक्स क्वेश्चन है, मैकडूगल के अनुसार हास्य है संवेग एवं मूल प्रवृत्ति। संवेगात्मक स्थिरता किन बालकों में देखी जाती है? ये प्रतिभाशाली बालकों में देखी जाती है। आठ नंबर क्वेश्चन है, किस परिवार में बालक में संवेगात्मक स्थिरता उत्पन्न होती है? सुरक्षित परिवार में, प्रतिभाशाली परिवारों में, सुखद परिवार में। नाइन्थ क्वेश्चन है, किस सामाजिक स्थिति के बालकों में संवेगात्मक स्थिरता पाई जाती है? इसका आंसर है निम्न आर्थिक स्थिति में, गरीब एवं दलित परिवारों में। क्वेश्चन है, एक बालक को अपने किए जाने वाले कार्यों पर समाज में प्रशंसा एवं पुरस्कार प्राप्त नहीं होता तो उसका व्यवहार होगा संवेगात्मक अस्थिरता से परिपूर्ण। इलेवेंथ क्वेश्चन है, माता पिता का किस प्रकार का व्यवहार बालकों की संवेगात्मक स्थिरता प्रदान करता है? सकारात्मक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बालकों में संवेगात्मक स्थिरता उत्पन्न करने के लिए शिक्षक को क्या करना चाहिए? सकारात्मक व्यवहार एवं आत्मीय व्यवहार। क्वेश्चन है, विद्यालय में संवेगात्मक स्थिरता प्रदान करने के लिए किस प्रकार की गतिविधियां आयोजित करनी चाहिए? पिकनिक, खेल, पर्यटन। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, संवेगात्मक अस्थिरता प्रत्यक्ष एवं अप्रत्यक्ष रूप से प्रभावित करती है शारीरिक विकास को, मानसिक विकास को और सामाजिक विकास को। और नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्टीन, आश्चर्य संवेग का उदय एक बालक में किस प्रकार प्रवृत्ति के कारण होता है? जिज्ञासा के कारण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संवेगात्मक स्थिरता उत्पन्न करने के लिए विद्यालय में छात्रों को प्रदान करना चाहिए पुरस्कार, प्रेरणा और प्रशंसा, ये तीनों ही। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, समाजीकरण एवं व्यक्तिकरण एक ही प्रक्रिया के पहलू है, यह कथन है मैकाइवर का। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्यालय समाज का लघु रूप है, यह कथन है, यह किसका कथन है? ड्यूवी का।
और नाइनटीन क्वेश्चन है, बालक के समाजीकरण की सबसे महत्वपूर्ण संस्था कौन सी है? यह है परिवार। और नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी, बालक के समाजीकरण के लिए प्राथमिक व्यक्ति कहा गया है माता को। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, बालक के समाजीकरण चक्कर का अंतिम पड़ाव बिंदु अपने में शामिल करता है पास आस पड़ोस को। क्वेश्चन नंबर बारह है, वह प्रक्रिया जिसके जिससे बालक अपने समाज में स्वीकृत तरीकों को सीखता है तथा अपने व्यक्तित्व का अंग बनाता है, उसे कहते हैं सामाजिक परिवर्तन। और नेक्स्ट क्वेश्चन है तेईस, समाजीकरण एक प्रकार का सीखना है जो सीखने वाले को सामाजिक कार्य करने के योग्य बनाता है। यह कथन किसका है? जॉनसन का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समाजीकरण का आशय रोस के अनुसार बालकों में कार्य करने की इच्छा विकसित करना है, समूह में अथवा एक साथ कार्य करने में है। क्वेश्चन नंबर पच्चीस, समाजीकरण के माध्यम से व्यक्ति समाज का कैसा सदस्य बनता है? मान्य, कुशल, सहयोगी। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक बालक की समाजीकरण की प्रक्रिया किस परिस्थिति में उचित होगी? पोषण में। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, समाजीकरण को सामाजिक अनुकूल की प्रक्रिया किस विद्वान ने स्वीकार की है? रोस ने। और इसका नेक्स्ट क्वेश्चन है, बुद्धि लब्धि के लिए विशिष्ट श्रेय किस मनोवैज्ञानिक को जाता है? स्टर्न को। क्वेश्चन नंबर उनतीस, शिक्षा मनोविज्ञान की उत्पत्ति मानी जाती है वर्ष उन्नीस सौ। क्वेश्चन नंबर तीस, मनोविज्ञान शब्द के समानांतर अंग्रेजी भाषा के शब्द साइकोलॉजी की उत्पत्ति किस भाषा से हुई है? ग्रीक भाषा से। क्वेश्चन नंबर इकतीस, शिक्षा का शाब्दिक अर्थ है पालन पोषण करना, सामने लाना और नेतृत्व देना। क्वेश्चन नंबर बत्तीस, मनोविज्ञान वातावरण के संपर्क में आने वाले व्यक्तियों के क्रियाकलापों का विज्ञान है, यह कथन है वुडवर्थ का। क्वेश्चन नंबर तैंतीस, मनोविज्ञान शिक्षा का आधारभूत विज्ञान है, यह कथन किसका है? स्किनर का। क्वेश्चन नंबर चौंतीस, शिक्षा मनोविज्ञान का संबंध है शिक्षा से, दर्शन से और मनोविज्ञान से। क्वेश्चन नंबर हमारा पैंतीस है, शिक्षा मनोविज्ञान का की विषय है सामग्री का संबंध है सीखना। शिक्षा मनोविज्ञान की विषय सामग्री का संबंध है सीखना। शिक्षा मनोविज्ञान में जिन बालकों के व्यवहार का अध्ययन किया जाता है वह है मंदबुद्धि, पिछड़े हुए और समस्यात्मक बालक। क्वेश्चन नंबर सैंतीस, शिक्षा मनोविज्ञान अध्यापकों की तैयारी की आधारशिला है, यह कथन है स्किनर का। क्वेश्चन नंबर अड़तीस है हमारा, आंकड़ों का व्यवस्थापन करने हेतु संकलित आंकड़ों के संबंध में निम्नलिखित कार्य करना होता है। वर्गीकरण करना होता है, सारणीकरण सॉरी सारणीयन, आलेखी और निरूपण। क्वेश्चन नंबर उनतालीस, मनोविज्ञान शिक्षा के क्षेत्र में सहायता देता है तथा बताता है शिक्षा के उद्देश्य संभावित है अथवा नहीं। क्वेश्चन नंबर चालीस है हमारा, सीखने की प्रक्रिया के अंतर्गत कि शिक्षा मनोविज्ञान अध्ययन करता है।
प्रेरणा व पुनर्बलन के प्रभाव का अध्ययन करता है। क्वेश्चन नंबर इकतालीस, मनोविज्ञान का मन का विज्ञान है, यह कथन है अरस्तु का। क्वेश्चन नंबर बयालीस, शिक्षा मनोवैज्ञानिक का अध्ययन है, अध्यापक को इसलिए करना चाहिए ताकि इसकी सहायता से अपने शिक्षक शिक्षण को अधिक प्रभावशाली बना सके। क्वेश्चन नंबर तैंतालीस है, मनोविज्ञान व्यवहार का शुद्ध विज्ञान है ले, इस परिभाषा के प्रतिपादक है ई वॉटसन। क्वेश्चन नंबर चवालीस, अचेतन मन का अध्ययन किया जाता है मनोविश्लेषण विधियों द्वारा। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस, मनोविश्लेषणात्मक प्रणाली के जन्मदाता है सिगमंड फ्रायड। क्वेश्चन नंबर छियालीस, वर्तमान समय में वैज्ञानिक मनोवैज्ञानिक मनोविज्ञान है व्यवहार का विज्ञान। वर्तमान समय में मनोविज्ञान है व्यवहार का विज्ञान। नेक्स्ट क्वेश्चन है सैंतालीस, शिक्षा मनोविज्ञान का विषय क्षेत्र नहीं है, शैक्षिक मूल्यांकन। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस, साइकी का अर्थ है मानवीय आत्मा या मन। क्वेश्चन नंबर उनचास, मनोविज्ञान को व्यवहार का विज्ञान कहा है, ये किसने कहा है? वाटसन ने। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी, मनोविज्ञान का मन का वैज्ञानिक अध्ययन है जिसके अंतर्गत न केवल बौद्धिक अपितु संवेगात्मक अनुभूतियों, उत्प्रेरक शक्तियों तथा कार्य या व्यवहार भी सम्मिलित है। यह कथन किसका है? सी डब्ल्यू वैलेंटाइन का। क्वेश्चन नंबर इक्यावन, मनोविज्ञान। मनोविज्ञान क्या है? आत्मा का विज्ञान है, मन का विज्ञान है, चेतना का विज्ञान है। क्वेश्चन नंबर बावन, मानव मन को प्रभावित करने वाला कारक है व्यक्ति की रुचियां, अभिक्षमताएं, अभियोग्यताएं व वातावरण है। क्वेश्चन नंबर तिरपन है हमारा, शिक्षा किसी निश्चित स्थान पर प्राप्त की जाती है, यह कथन किसका? यह कथन शिक्षा के किस अर्थ में प्रयुक्त होता है? शिक्षा का संकुचित अर्थ। क्वेश्चन नंबर चौवन है हमारा, मनोविज्ञान को शुद्ध विज्ञान मन है, ये कथन है जेम्स ट्रेवर ने। क्वेश्चन नंबर पचपन है, शिक्षा मनोविज्ञान है, मनोविज्ञान का एक अंग है। क्वेश्चन नंबर छब्बीस छप्पन है हमारा, शिक्षा मनोविज्ञान की प्रकृति से संबंध में कहा जाता है यह सर्वव्यापी है तो सार्वभौमिक भी है। क्वेश्चन नंबर छप्पन है, शिक्षा मनोविज्ञान की प्रकृति से संबंध में कहा जा सकता है यह सर्वव्यापी है तो सार्वभौमिक भी है। क्वेश्चन नंबर सत्तावन, मनोविज्ञान के अंतर्गत मानव का अध्ययन किया जाता है। क्वेश्चन नंबर अट्ठावन है, मनोविज्ञान शिक्षा के क्षेत्र में सहायता देता है तथा स्पष्ट करता है शिक्षा के उद्देश्य की संभावना संभावना। क्वेश्चन नंबर उनसठ है, शिक्षक को शिक्षा मनोविज्ञान के अध्ययन की प्रत्यक्ष आवश्यकता नहीं है। इसका आंसर है शारीरिक सुडौलता। क्वेश्चन नंबर साठ है, मनोविज्ञान का संबंध प्राणी मात्र के व्यवहार के अध्ययन से है, जबकि शिक्षा मनोविज्ञान का क्षेत्र मानवीय व्यवहार के अध्ययन से है, शैक्षिक संस्थितियों में मानव व्यवहार से है।
शिक्षण प्रक्रिया के अंग है शिक्षण के उद्देश्य, शिक्षण को सार्थक बनाने वाले ज्ञानानुभव, ज्ञानानुभव, शिक्षण का मूल्यांकन। क्वेश्चन नंबर बासठ, शिक्षा मनोविज्ञान के अध्ययन के उद्देश्य है विद्यार्थियों द्वारा किसी बात के सीखे जाने को प्रभावित करना। क्वेश्चन नंबर तिरसठ, शिक्षा मनोविज्ञान का मूल उद्देश्य है विद्यार्थियों को योग्यताओं एवं क्षमताओं को ध्यान में रखते हुए उनके द्वारा किसी बात को सीखे जाने से संबंधित बात को प्रभावित करता है। क्वेश्चन नंबर चौंसठ, शिक्षा का संबंध है शिक्षा के उद्देश्य से और कक्षा पर्यावरण व वातावरण से। क्वेश्चन नंबर पैंसठ, शिक्षा मनोविज्ञान का क्षेत्र है व्यापक। क्वेश्चन नंबर छियासठ, शिक्षा मनोविज्ञान के सामान्य उद्देश्य हैं बालक के वैयक्तिकता का विकास, शिक्षण कार्य में सहायता और शिक्षण विधियों में सुधार। क्वेश्चन नंबर सड़सठ, अवस्था विशेष के अनुभव के आधार पर ही हमें किसी को बालक, युवा एवं वृद्ध कहना चाहिए। यह कथन किसका है? फ्रोबेल का। क्वेश्चन नंबर अड़सठ, शिक्षा मनोविज्ञान का प्रमुख उद्देश्य है बाल केंद्रित शिक्षा का विकास। क्वेश्चन नंबर उनहत्तर, शिक्षा मनोविज्ञान आवश्यक है शिक्षा एवं अभिभावकों के लिए। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी, शिक्षा मनोविज्ञान का मुख्य संबंध सीखने से है। यह कथन किसका है? सोरे एवं टेलफोर्ड का। क्वेश्चन नंबर इकहत्तर, अमेरिका में प्रकाशित प्रिंसिपल ऑफ साइकोलॉजी के लेखक है विलियम जेम्स। क्वेश्चन नंबर बहत्तर, शिक्षा मनोविज्ञान का वर्तमान स्वरूप है व्यापक। क्वेश्चन नंबर है तिहत्तर, मनोविज्ञान की आधारशिला किस पुस्तक में रखी गई है? मनोविज्ञान के सिद्धांत। क्वेश्चन नंबर चौहत्तर, गैरिसन के अनुसार शिक्षा मनोविज्ञान का उद्देश्य है व्यवहार का ज्ञान। क्वेश्चन नंबर पिचहत्तर, कुप्पुस्वामी के अनुसार शिक्षा मनोविज्ञान के सिद्धांतों का सर्वोत्तम प्रयोग होता है उत्तम शिक्षा और उत्तम अधिगम में। क्वेश्चन नंबर छिहत्तर, शिक्षा मनोविज्ञान का प्रमुख उद्देश्य कोलेसेनिक के अनुसार है शिक्षा की समस्याओं का समाधान करना। क्वेश्चन नंबर सतहत्तर, स्किनर के अनुसार शिक्षा मनोविज्ञान के सामान्य उद्देश्य है बाल के बाल विकास। क्वेश्चन नंबर अठहत्तर, स्किनर के अनुसार शिक्षा मनोविज्ञान के विशिष्ट उद्देश्य है बालकों के वांछनीय। क्वेश्चन नंबर उनासी, शिक्षा मनोविज्ञान के क्षेत्र में वह सभी ज्ञान और विद्या सम्मिलित है जो सीखने की प्रक्रिया से अधिक अच्छी प्रकार समझने में सहायक है। यह कथन किसका है? ली का। क्वेश्चन नंबर अस्सी, गेट्स के अनुसार शिक्षा मनोविज्ञान की सीमा है अस्थिर एवं परिवर्तनशील। क्वेश्चन नंबर इक्यासी, कैली के अनुसार शिक्षा मनोविज्ञान के उद्देश्य है नो।
बयासी, क्वेश्चन नंबर बयासी, अवस्था के विशेष के आधार पर, अवस्था विशेष के आधार पर ही हमें किसी को बालक, युवा या वृद्ध कहना चाहिए। यह कथन किसका है? फ्रोबेल का। क्वेश्चन नंबर तिरासी, हर्बर्ट के अनुसार शिक्षा सिद्धांतों का आधार होना चाहिए मनोवैज्ञानिक। क्वेश्चन नंबर चौरासी, मॉन्टेसरी के अनुसार एक अध्यापक द्वारा उस स्थिति में शिक्षण कार्य प्रभावी ढंग से किया जा सकता है जब उसे ज्ञान होगा। किसका ज्ञान होगा? मनोविज्ञान के प्रयोगात्मक स्वरूप का। क्वेश्चन नंबर पिचासी है हमारा, वर्तमान समय में शिक्षा मनोविज्ञान की आवश्यकता समझी जाती है सर्वांगीण विकास में। क्वेश्चन नंबर छियासी है हमारा, शिक्षा मनोविज्ञान का प्रमुख लाभ है शिक्षक शिक्षार्थी मधुर संबंध। किससे संबंध? शिक्षा मनोविज्ञान का प्रमुख लाभ क्या है? शिक्षक शिक्षार्थी मधुर संबंध। क्वेश्चन नंबर सतासी, कक्षा में छात्रों को उनकी विभिन्नताओं के आधार पर पहचानने के लिए शिक्षक को ज्ञान होना चाहिए। किस चीज़ का? शिक्षा मनोविज्ञान का ज्ञान होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर अट्ठासी है हमारा, वर्तमान समय में शिक्षा मनोविज्ञान की आवश्यकता है बाल केंद्रित शिक्षा। क्वेश्चन नंबर नवासी, समय सारणी में गणित, विज्ञान या कठिन विषय के कालांश पहले क्यों रखे जाते हैं? मनोविज्ञान के आधार पर। नंबर नाइन्टी, सफल एवं प्रभावशाली शिक्षा अधिगम प्रक्रिया के लिए आवश्यक है शिक्षण अधिगम सामग्री का प्रयोग एवं शिक्षा मनोविज्ञान के सिद्धांतों का प्रयोग। क्वेश्चन नंबर इक्यानवे, निर्देशन एवं परामर्श में किस विषय का अधिक उपयोग किया जाता है? शिक्षा मनोविज्ञान का। क्वेश्चन नंबर बानवे, बुद्धि परीक्षण विषय है शिक्षा मनोविज्ञान का। क्वेश्चन नंबर तिरानवे, शिक्षक मनोविज्ञान के ज्ञान द्वारा बालकों की बुद्धि तथा रुचियों की जानकारी करके शिक्षा देता है, प्रकृति को जानकर शिक्षा देता है और आर्थिक स्थिति तथा पारिवारिक स्थिति की जानकारी लेकर शिक्षा देता है। क्वेश्चन नंबर तिरानवे, शिक्षक मनोविज्ञान के ज्ञान द्वारा बालकों की बुद्धि तथा रुचियों की जानकारी करके शिक्षा देता है, प्रकृति को जानकर शिक्षा देता है और आर्थिक स्थिति तथा पारिवारिक स्थिति की जानकारी लेकर शिक्षा देता है। क्वेश्चन नंबर चौरानवे है, मनोविज्ञान का शिक्षा के क्षेत्र में योगदान है। अब शिक्षा बाल केंद्रित हो गई है। शिक्षक बालकों से निकट का संपर्क स्थापित करने का प्रयास करता है और शिक्षक को छात्रों की आवश्यकता का ज्ञान हो सकता है। क्वेश्चन नंबर पिचानवे है हमारा, छात्रों की योग्यता एवं रुचि के आधार पर पाठ्यक्रम निर्माण में योगदान होता है शिक्षा मनोविज्ञान का। क्वेश्चन नंबर छियानवे है हमारा, लास्ट क्वेश्चन है ये, शिक्षा मनोविज्ञान का एक विज्ञान है शैक्षिक सिद्धांतों का। दोस्तों आपकी साइकोलॉजी कंप्लीट करवाई जाएगी, हमारे चैनल पर बने रहे। धन्यवाद।